Hello friends, welcome to my channel. चलिए बनाते हैं ठंड के मौसम में बहुत ही अलग तरह से बहुत ही टेस्टी सा, जिससे बजाय आप दो या चार रोटी खा लेंगे इसके साथ। आप गर्मा गर्म चावल के साथ भी खा सकते हैं, जो बहुत ही टेस्टी है। जिसके लिए यहाँ मैंने कुछ सब्ज़ियाँ ली हैं, आप मौसम के हिसाब से, सीज़न के हिसाब से कोई भी सब्ज़ी ले सकते हैं। थोड़े से गोभी लिया है, बड़े प्याज लिए, एक कटी हुए प्याज है, थोड़े से गाजर है, एक टमाटर है, यहाँ पे थोड़े से लहसुन और यहाँ पे एक इंच अदरक लिया है। सारी चीज़ों को हमने काट लिया है। हमने एक पैन लिया है, पैन में हम दो बड़ा चम्मच तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। गर्म होने के बाद यहाँ गोभी, गाजर और प्याज को डाल करके हल्का सा हमें भून लेना है, गैस का फ्लेम हाई करके। दो मिनट के लिए थोड़ा ढक देंगे और गोभी को सारी चीज़ों को अच्छे से हमें भून लेना है। भूनने के बाद इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक कटोरी में कप दही लिया है, उसमें हम आधा छोटी चम्मच हमने हल्दी पाउडर डाल दिया है और साथ में एक टीस्पून भुना हुआ जीरा और काली मिर्च का पाउडर है। और यहाँ इसके साथ हम नमक का टेस्ट के अकॉर्डिंग कम अधिक कर सकते हैं। और साथ में एक बड़ा चम्मच हमने धनिया पाउडर भी डाल दिया है। उसी के साथ यहाँ पे थोड़े से लाल मिर्ची पाउडर डाला है, आप चाहें तो उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो कलर आने के लिए हमने डाल दिया। मिर्ची भी आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम अधिक कर सकते हैं। और एक चम्मच यहाँ गर्म मसाले का डाल दिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है दही में, जब तक कि अच्छे से हमें फेंट लेना है दही को। उसी पैन में हम एक बड़ा चम्मच तेल और डालेंगे। तेल अच्छे गर्म होने के बाद यहाँ पे हमने एक तेज़ पत्ते का डाल दिया है, थोड़ा सा तोड़ के तेज़ पत्ता को डाल दिया हमने। उसके बाद हमने जो टमाटर और लहसुन और अदरक लिया था उसका पेस्ट बना लिया है, उसको डाल देंगे। और साथ में हमने अच्छे से भुनने के बाद यहाँ पे साथ में हमने जो दही है वो डाल देंगे। दही का पेस्ट तब डालेंगे तो गैस बहुत ही धीमी हो, और नहीं तो आप गैस बंद करके भी दही का पेस्ट डाल सकते हैं। आप गर्मा गर्म में दही का पेस्ट डालेंगे तो दही फट भी सकती है। ये तो गैस का फ्लेम आप ऑफ करके भी, बंद करके भी आप डाल करके अच्छे से चलाने के बाद, टमाटर मिक्स करने के बाद भी आप उसके बाद आप गैस ऑन कर सकते हैं। साथ में एक हरी मिर्ची ऐसे रफली कट करके डाल दिया। या सीज़न के हिसाब से मटर मिल रहा है, अब यहाँ पे मैंने मटर भी डाल दिया है छिल करके, एक कप मटर का भी डाल दिया। और पहले मसालों को हमें अच्छे से भून लेना है, उसके बाद ही हमें सब सारी चीज़ों को डालना है, जब तक कि साइड से तेल ना छोड़ने लगे। मटर डालने के बाद यहाँ पे हमने गोभी और गाजर और हमें जो टमाटर को भून के रखा था वो भी डाल दिया है साथ में।
सारी चीज़ों को चला के, चला लेंगे हम अच्छे से पहले। बहुत ही टेस्टी बना हुआ था। यकीन मानिए अब दो के बजाय चार रोटी भी खा लेंगे इससे। उसी के साथ हमने थोड़े से पे यहाँ पे आधा कप पानी का भी डाल दिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। उसी साथ यहाँ पे हमने एक उबले आलू भी डाल दिए हैं। आप चाहें तो आलू नहीं डालना चाहते तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। एक उबले हुए आलू को भी हमने डाल दिया है। उबला हुआ आलू था इसलिए हमने पहले नहीं डाला। एक आलू, उबले आलू को भी कट करके हम डाल देंगे और आधा कप पानी डाल देंगे इसमें। और ढक के कम से कम हमें दो से तीन मिनट तक इसे पका लेना है। गैस का फ्लेम थोड़ा लो करके, जब तक कि गोभी हमारी अच्छे से पक ना जाए और पानी भी थोड़ा सा सूख ना जाए। तो ग्रेवी भी अपने हिसाब से आप कम या अधिक कर सकते हैं पानी की क्वांटिटी पे। और ढक कर के हमें दो मिनट तक इसे, दो से तीन मिनट तक हमें पका लेना है जब तक गोभी अच्छे से पक ना जाए। जो बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। लगभग गोभी पक चुकी है। अब देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी है। आपने देखा इसको बनाना भी बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। इस ठंड के मौसम में इस तरह की आप सब्ज़ी बना करके ट्राई करिए, बहुत ही सबको बहुत ही पसंद आएगा। और साथ में यहाँ पे थोड़े से हमने कसूरी मेथी लिया जिसको हाथों से हमने थोड़ा रब करके डाल दिया है। तो हमारी लगभग सब्ज़ी रेडी हो गई है। आप इसे गर्मा गर्म चावल के साथ खाइए, गर्मा गर्म रोटी पराठा या नान के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही आप इस तरह बना के ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। या कोई घर में मेहमान आ जाए तो आप इसे बना के खिला सकते हैं। और ठंड के मौसम में तो सब्जियाँ बहुत ढेर सारी मिलती हैं।
उम्मीद करते हैं कि आपको रेसिपी मेरी पसंद आई होगी। और अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें आप। आप चाहें तो बच्चों के टिफ़िन में भी आप ऐसे बना के दे सकते हैं, बच्चों को भी बहुत ही पसंद आया था। मेरी बेटी को तो बहुत ही पसंद आया, तो दो से तीन बार मांग के खाया। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। कमेंट्स करके ज़रूर बताइए आप। Thank you for watching, good bye.